कोरोना काल से बहुत सारे लोगों की नौकरी चली गई, आर्थिक दृष्टिकोण से कहीं न कहीं संकट आ गए, लेकिन मां लक्ष्मी का ध्यान करिए, क्योंकि लक्ष्मी पाना आपका भाग्य नहीं, आपका अधिकार है, जिसे आप धन धान्य यश कीर्ति मान सम्मान के रूप में चाहते हैं, उसके लिए मां लक्ष्मी का आशीर्वाद होना बहुत जरूरी है। आने वाले 22 अप्रैल को अक्षय तृतीया के सौभाग्यशाली अवसर पर आप सभी भक्तजनों के लिए मां लक्ष्मी की अनुकंपा आप पर रहे, इसके लिए आध्यात्मिक साधना सिद्धि केंद्र के विद्वान पंडितों के द्वारा आपके लिए निर्मित किया जा रहा है भाग्यवर्धक महालक्ष्मी साधना का संपूर्ण पैकेट, जिसे प्राप्त करके आप अपने सोए हुए भाग्य को जगा सकते हैं। चाहे वो नौकरी हो, व्यापार हो, प्रोफेशन या पर्सनल लाइफ हो, मां लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको जरूर मिलेगा। दिए गए नंबर पर संपर्क करके इन सामग्री को, पूजन साधना को आप मंगवा सकते हैं। भगवान श्री कृष्ण ने कहा था, जो हम लोगों पर आज के दौर में सटीक बैठती है, कि भरोसा खुद पर रखो तो ताकत बन जाती है और दूसरों पर रखो तो अक्सर कमजोरी बन जाती है। आप कब सही थे इसे कोई याद नहीं रखता, लेकिन आप कब गलत थे इसे सब याद रखते हैं। इसे समझ लिया तो यही आपके लिए आज सफलता का गुरु मंत्र बनेगा। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूं Suresh Shrimali और आप देख रहे हैं 20 अप्रैल देवताओं के गुरु बृहस्पति का गुरुवार और आज सूर्य ग्रहण का भी राशिफल है। सूर्य ग्रहण के अनुसार राशिफल के हर राशि के अंत में मैं कुछ दान बताऊंगा। हालांकि भारत में सूर्य ग्रहण नहीं है, लेकिन फिर भी यह दान आपको पुण्य दिला सकता है। प्रिय साथियों, आगे बढ़ने से पहले दो इंपॉर्टेंट बातें। अगर आप उससे पर्सनली मिलना चाहते हैं तो फिलहाल मैं 23 अप्रैल को दिल्ली, 24 अप्रैल मुंबई, 29 और 30 अप्रैल को बनारस, 4, 11, 29 मई को दिल्ली, 5 मई हल्द्वानी नैनीताल, 21 मई पुणे और 26 मई को मुंबई रहूंगा। अगर आप भारत से बाहर रहते हैं तो मैं 6 और 7 मई को काठमांडू, 13 से 17 मई सिंगापुर, 27 28 मई दुबई, 8 से 30 जून यूएस, कनाडा और यूके की यात्रा पर रहूंगा। दूसरी बात, 19 मई शनि जयंती पर मैं आपको जोधपुर आमंत्रित कर रहा हूं। यहाँ शनि अनुष्ठान में आप भाग लेंगे और दीक्षा प्राप्त कर सकते हैं। आपकी कुंडली का विश्लेषण भी होगा। शुरुआत करते हैं गुरु मंत्र से। नौकरी में या आपकी जॉब या जिससे दिन और दिनचर्या चलती है उसमें अगर कोई परेशानी आ रही है तो विशेष उपाय में प्रातःकाल स्नान आदि कार्यों से निवृत्त होकर पीले वस्त्र धारण करें। गुड़ और सवा मुट्ठी चने की दाल घर के मुख्य दरवाजे पर एक पीले कपड़े की पोटली बनाकर रखिए। अब भगवान विष्णु जी के समक्ष घी का दीपक प्रज्वलित कर तुलसी दल अर्पित करें। चंदन से तिलक कर धूप अगरबत्ती करें। चरणामृत और बेसन या गेहूं के आटे से बने हुए भोग लगाएं। संध्या के समय में चने और गुड़ की पोटली विष्णु लक्ष्मी मंदिर में दक्षिणा के साथ अर्पित कर दीजिए। साथ ही किसी अनाथालय या फिर ओल्ड एज होम, वहां पर पीली चीजें और फल का दान कर दीजिए, आपका कल्याण होगा। आज जिनकी मैरिज एनिवर्सरी, जन्मदिन या कोई स्पेशल डे है, वो श्री हरि विष्णु को पीले पुष्प और पीले रंग की मिठाई का भोग लगाने के बाद केले के पौधे लगाइए और उनकी पूजा करें। हो सके तो शिक्षा से संबंधित यानी एजुकेशनल दान करना शुभ रहेगा।
चंद सेकंड आप लोगों को लूंगा आज की कुंडली और आज के पंचांग को लेकर। देखिए, आज सुबह नौ बजकर तैंतालीस मिनट तक अमावस्या और बाद में प्रतिपदा तिथि रहेगी। आज ही रात को ग्यारह बजकर ग्यारह मिनट तक अश्विनी नक्षत्र और फिर भरणी नक्षत्र रहेगा। ग्रहों से बनने वाले वाशी योग, आनंद आदि योग, सुनफा योग और बुधादित्य योग का साथ तो मिल ही रहा है, लेकिन विषकुंभ और सर्वार्थ सिद्धि दो नए राजयोग बन रहे हैं। अगर आपकी राशि मिथुन, कन्या, धनु और मीन है तो हंस योग, वृषभ, सिंह, वृश्चिक और कुंभ है तो शश योग और मालव योग का एज यूजुअल लाभ मिलेगा। अब देखिए, राहु और चंद्रमा का आज ग्रहण दोष रहेगा क्योंकि चंद्रमा आज मेष राशि पर रहेंगे और आज के दिन शुभ और मांगलिक कार्यों के लिए शुभ समय की तलाश में तो दो बार मिलेंगे। सुबह सात से आठ बजे तक शुभ का चौगड़िया है और शाम को पांच से छह बजे तक भी शुभ का चौगड़िया है। कोशिश करिएगा दोपहर को डेढ़ से तीन बजे तक राहु काल के समय शुभ और मांगलिक कार्य न करें। आइए अब राशिफल की शुरुआत करने से पहले बात करते हैं सूर्य ग्रहण 20 अप्रैल को सुबह यानी आठ बजकर सात मिनट से शुरू होगा और सुबह ग्यारह बजकर सत्ताईस मिनट तक समाप्त होगा। यह भारत में नहीं है, इसका मैंने विशेष एपिसोड अलग से दिया है, वो भी आपको जरूर देखना चाहिए, लिंक मैं शेयर कर रहा हूं। आइए शुरुआत करते हैं मेष राशि से। आत्मसम्मान और आत्मविश्वास से दिनचर्या आगे बढ़ेगी। ऑफिस में आप अपने काम पर ध्यान दें तो आपके लिए दिन बेहतर होगा। ऑफिस में हो रही राजनीति से दूरी बनाकर रखने में ही फायदा है। बुधादित्य, सर्वार्थ सिद्धि और विषकुंभ योग के बनने से hotel, motel, restaurant, food and beverages, ऐसे लोग जो डेली नीड से संबंधित काम करते हैं, spa, salon, gym, fashion, fashion hobbies का काम करते हैं, अधिक लाभ की संभावनाएं नई टेक्नोलॉजी के साथ आएगी। अचानक से रुका हुआ पैसा आ सकता है, पैसे मिल सकते हैं और कहीं ना कहीं कुछ ऐसी योजनाएं जो कैशबैक की और दूसरी योजनाओं का लाभ आज आपको मिलेगा। ग्रहों का खेल ये कहता है कि पॉजिटिव स्थिति स्टूडेंट के लिए आ रही है। परिवार में संपत्ति के विवाद या इसके विभाजन की बात आगे बढ़ेगी। ऐसे में आपको धीरज, धैर्य और संयम रखना होगा। स्वास्थ्य को लेकर बदन दर्द और गले में तकलीफ परेशान कर सकती है। सूर्य ग्रहण पर आज आपको अनाज, गुड़, लाल वस्त्र, मसूर की दाल आदि का दान करना शुभ रहेगा। वृषभ राशि, कानूनी दावपेच थोड़े आप भी सीख लीजिए, नई टेक्नोलॉजी सीखिए और कुछ ऐसा जो हम लोगों पर मोहताज रहते हैं उसे सीखने से लाभ मिलेगा। नौकरी पेशा लोग कठिन परिस्थिति में सीनियर बॉस मदद आपकी करेंगे, आप उनकी मदद जरूर लीजिए और मार्गदर्शन आपके बहुत काम आएगा। ग्रहण दोष के बढ़ने से लोन के लिए प्रयासरत बिजनेस पर्सन को अभी कुछ समय का इंतजार करना पड़ेगा, लेकिन कहीं से पर्सनल पैसा बोरो करना है तो वो आपकी मेहनत से मिल सकता है। जनरल एग्जाम हो या कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करने वाले स्टूडेंट को आज सफलता मिलते मिलते रह जाएगी लापरवाही के कारण। घर के नियम, कानून, अनुशासन पर आपको ध्यान देना चाहिए क्योंकि घर में सब कुछ मैस हो रहा है। माँ बाबू जी के नियम, कायदे, कानून का पालन करना चाहिए। स्वास्थ्य कुछ असामान्य लग रहा है, इसलिए सेहत के प्रति लापरवाही आपको डॉक्टर के पास पहुंचा सकती है। आज सूर्य ग्रहण के पावन पर्व पर आपको दूध, दही, खीर, शक्कर, चावल, सफेद वस्त्र, कपूर आदि का दान करना चाहिए। मिथुन राशि, छोटी हो या बड़ी, भाई हो या बहन, अपने हो या कजिन, बॉन्डिंग मजबूत करिए, एकता दिखाइए। ऑफिस में उन कामों को आपको प्राथमिकता देनी चाहिए जो काम काफी टाइम से पेंडिंग है। देरी से ही सही, लेकिन सीनियर बॉस आपकी तारीफ जरूर करेंगे, नाराजगी दूर होगी। विषकुंभ, बुधादित्य और सर्वार्थ सिद्धि योग के बनने से Electric, electronics, computer software, app developer, web developer, IT professional लोगों को मुनाफा और नए क्लाइंट मिलेंगे। स्पोर्ट्स पर्सन अपने मन की उलझन को किसी नजदीकी या कोच से या सोशल मीडिया से मदद लेकर या किसी से अपनी बात को कहकर हल्कापन महसूस करेंगे। परिवार से संबंधित फैसले दूसरों की बातों में आकर करने से सभी तथ्य पर अच्छे से विचार करने के बाद ही करें। काम करने के साथ साथ आराम करने का भी प्रयास करें, अन्यथा काम का बोझ शारीरिक थकान के रूप में सामने आ सकता है। सूर्य ग्रहण पर गाय को हरा चारा खिलाना चाहिए। हरी सब्जियाँ, हरे वस्त्र, हरी मूंग की दाल, कांसे के बर्तन गरीब लोगों में बांटने चाहिए। कर्क राशि, आपके खिलाफ कोई राजनीति या रणनीति हो रही है, आप अपना एक सफलता के लिए सुरक्षा कवच ज़रूर तैयार करिए। ऑफ़िस में काम करने के साथ साथ अपना डेटा भी सेव कर लीजिए। अपनी चीजों को संभाल के रखिए, वरना आपको टेक्नोलॉजी की कोई प्रॉब्लम आ सकती है। बिज़नेस पर्सन की लगातार सफलता के कारण, मान सम्मान में वृद्धि के कारण, मन प्रसन्नचित होने के कारण दूसरे लोगों की जलन बढ़ रही है। न्यू जनरेशन जो हुआ उसके बारे में सोचकर परेशान ना हो, बल्कि भविष्य के लिए सोच समझकर आगे बढ़ने की प्लानिंग करें। संतान की संगत पर भी ध्यान दीजिए, यानी उनकी कंपनी के बारे में ध्यान दीजिए, समझदारी से उन्हें समझाइए। यदि बीमारी का इलाज सिर्फ़ आप ऑपरेशन समझते हैं तो उसको करने में देरी नहीं करें, क्योंकि अभी अगर आप बीमार हैं और ऑपरेशन नौबत है तो तुरंत करवा लीजिए। सूर्य ग्रहण पर आज के दिन ब्राह्मण देवता को या जरूरतमंद लोगों को मोती, सफ़ेद वस्त्र, शक्कर, चावल, दूध या दूध से बनी हुई मिठाई का दान करना शुभ रहेगा। सिंह राशि, अपने भाग्य को चमकाने के लिए आपको दिल और दिमाग का पूरा इस्तेमाल करके अपनी मोडस ऑपरेंडी तैयार करनी चाहिए। कुछ न कुछ प्लान ऑफ़ एक्शन ये होना ज़रूरी है। वर्क प्लेस पर आप अपने काम करने के तौर और तरीके को नए तरीके से, नए बदलाव के साथ लॉन्च करिए। आप देखिएगा कि आपके अंदर इतनी पॉजिटिविटी आ जाएगी और प्रेजेंटेशन की स्किल इतनी ज़बरदस्त डेवलप हो जाएगी कि बॉस, मंत्री, ऑफिसर आपसे इंप्रेस हो जाएँगे। विषकुंभ, बुधादित्य और सर्वार्थ सिद्धि योग के बनने से टेलीकम्युनिकेशन के क्षेत्र में आपका अपना कम्युनिकेशन शानदार रहा तो निश्चित मानिए टेक्नोलॉजी में आप बड़े बदलाव कर पाएँगे। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स के लिए आज अपने बिज़ी स्केड्यूल में से माँ बाबू जी के चरण स्पर्श करके उनके साथ दिल की बात करिए, उनके आशीर्वाद से आपका दिन शानदार हो जाएगा। और कहा भी गया है कि खाली दिमाग शैतान का घर, इसलिए खाली दिमाग मत रखिए। परिवार वाले लोगों के साथ कुछ वक्त गुजारिए, क्योंकि वक्त दिखता नहीं है, बहुत कुछ दिखा ज़रूर देता है। आग, करंट या धारदार हथियार से, नुकीली चीजों से आपको खतरा हो सकता है। आज ग्रहण दोष के अवसर पर आपको गेहूँ, गुड़, तांबे के बर्तन, लाल या नारंगी वस्त्र आदि जरूरतमंद लोगों को डोनेट करने चाहिए। कन्या राशि, ज़िंदगी में कई सवाल ऐसे होते हैं जो अनसुलझे हुए होते हैं, उन्हें सुलझाने का प्रयास एकांत में बैठकर करिए। अपनी स्ट्रेंथ और अपनी वीकनेस को पहचान कर सेल्फ एनालिसिस करके आप समस्या का हल ढूंढ लेंगे। ग्रहण दोष के बनने से वर्किंग पर्संस के लिए आज चुगलखोर लोग, बैक बाइटिंग करने वाले लोग, ऐसे लोग जो कहीं ना कहीं आपसे जलन करते हैं, उनके साथ उलझने का कोई काम नहीं करें। ना ही किसी ऐसी मूर्खों की सभा में जाकर आप लीडर बन के भाषण देने का काम करें तो लोग कंफ्यूज हो जाएँगे, एक्चुअली मूर्ख कौन है, तो हमें मूर्ख तो बनना नहीं है, इसलिए वहाँ रहिए जहाँ आपकी इज्जत है। बिजनेस पर्सन को आज बड़े निवेश करने से बचना चाहिए, वरना पैसा फंसना, नुकसान और धोखा हो सकता है। न्यू जनरेशन को सावधान रहते हुए अपने संबंधों को और मजबूत करना चाहिए।
कहीं ना कहीं आप इल्यूजन से निकलकर धरती पर आ जाएँ। घर की जो जिम्मेदारियाँ हैं, जो रेस्पॉन्सिबिलिटीज है, जो लाइबिलिटीज है, उन्हें पूरा करने का प्रयास ज़रूर करना चाहिए। नसों में खिंचाव, गले में तकलीफ़ या सेहत में इम्यूनिटी कमज़ोर होने की कुछ ऐसी कोशिश ग्रहों के द्वारा रची जा रही, आप थोड़ा अलर्ट हो जाएँ। सूर्य ग्रहण के पावन अवसर पर आज हरा चारा, हरे मूंग की दाल, हरे वस्त्र, हरी सब्ज़ी ऐसे लोगों को डोनेट करिए जिनको वाकई में ज़रूरत है। मेरे प्रिय साथियों, आइए छह राशि के बाद मैजिकल न्यूमरोलॉजी में बात करते हैं कि अगर आपका बर्थ नंबर यानी मूलांक आठ है तो आपके लिए कौन सा मोबाइल नंबर लकी होगा और कौन सा अनलकी हो सकता है। पहले ये जान लीजिए मूलांक आठ क्या है। आपका जन्म किसी भी महीने के आठ, सत्रह या छब्बीस तारीख हुआ है तो बर्थ नंबर यानी मूलांक आठ होगा। आठ नंबर का रूलिंग प्लेनेट शनिदेव है। शनि से संबंधित प्रभावित व्यक्ति ज़रूर हो सकता है। लेट लतीफी आलस्य के शिकार होते हैं। ऐसे में अगर आपके मोबाइल नंबर की टोटल तीन, छह और आठ है तो आपके लिए शनिदेव बहुत सपोर्टिव रहेंगे। लेकिन अगर सात टोटल है तो थोड़े सावधान होने की ज़रूरत है। आइए लौटते हैं राशिफल की तरफ़, तुला राशि। शादीशुदा है तो लाइफ पार्टनर, वरना लव पार्टनर, वो भी नहीं तो दोस्तों के साथ मनभेद और मतभेद भुलाइए और बॉन्डिंग मज़बूत करिए। विषकुंभ और सर्वार्थ सिद्धि योग के बनने से वर्क प्लेस पर जमी जमाई जाजम नहीं मिलेगी और बनी बनाई थाली भी नहीं मिलेगी। आपको खुद ही आज पॉजिटिव एनवायरनमेंट बनाना पड़ेगा। सौ प्रतिशत अपना हर काम में अगर आपने सहयोग दिया तो आज आप शाम को बहुत खुश हो जाएँगे। बिज़नेस पर्सन को कुछ समझौते कई समझदारी से करने होंगे। आज कर्जा लेना और कर्जा देना मुश्किल में डाल सकता है। स्पोर्ट्स पर्सन को टीचर, कोच, मेंटोर से बहुत सपोर्ट मिलेगा, लेकिन आत्मबल आपका खुद का मज़बूत होना चाहिए। इसके लिए बुरी आदतों से पहले बचिए। जो पेरेंट्स है उनको अपने संतान की तरफ़ ध्यान देना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि हम सन को सिर्फ़ कार देते गए और संस्कार देना भूल ही गए। सेहत की बातें आज ज़रूर करनी चाहिए। गर्भवती महिलाओं को बहुत समझदारी से दिन गुजारना चाहिए। डॉक्टर की सलाह से ही सारे काम करें। सूर्य ग्रहण पर आज आपको सफ़ेद वस्तुएँ जैसे वस्त्र हो सकते हैं, दूध, दही, चावल, शक्कर आदि का दान करना शुभ रहेगा। वृश्चिक राशि, कोई मानसिक या शारीरिक बीमारी में कमी या कोई वैध हकीम नीमराज मिल सकता है जिससे आपको छुटकारा मिलने का मौका मिल जाए, और मौका मिले तो चौका लगाइएगा, चूकेगा मत। नौकरी पेशा लोगों को घर हो या ऑफ़िस, दोनों को सेपरेट रखना चाहिए। डाइनिंग टेबल को ऑफ़िस टेबल, ऑफ़िस टेबल को डाइनिंग टेबल बनाने से बचना चाहिए। यानी घर की बात ऑफ़िस में, ऑफ़िस के बाद घर में न हो तो बेहतर है। बिज़नेस पर्सन के लिए दिन लाभदायक है। नए इन्वेस्टमेंट, नए प्रॉफिट की तरफ़ लेकर जाएँगे। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स प्रोफेशनल एक्टिविटीज़ पर ध्यान दीजिए। एडमिनिस्ट्रेशन, माफ़ करिएगा, एडमिनिस्ट्रेशन और डेडिकेशन, डिसिप्लिन, ये तीन सूत्रों पर काम किया तो ये दिन आपका है। आज कोई भी स्पेशल काम कर रहे हैं, मीटिंग कर रहे हैं, फैसला कर रहे हैं, सुबह सात से आठ या शाम को पाँच से छह करना शुभ रहेगा। परिवार में छोटे बच्चों की तरफ़ ध्यान दीजिए और बड़े बुज़ुर्गों की सेहत पर ध्यान दीजिए।
आपकी खुद की सेहत पहले से बेटर है, इसलिए एक्स्ट्रा एडवांस में काम करिए। हल्का भोजन, अच्छी नींद आपको आगे रखेंगे। सूर्य ग्रहण पर आज अनाज दान करना चाहिए। गुड़, लाल वस्त्र, मसूर की दाल आदि का दान करना आपके लिए पुण्यशाली हो सकता है। धनुराशि, संतान सुख और संतान से सुख, ये दोनों सुख मिल गए तो आप बहुत नसीब वाले कहलाएँगे। वर्क प्लेस पर काम में मन लगाइए और हर काम को खुश रहकर करिए। क्रोध से दूर रहिए और जलन और ईर्ष्या से दूर रहिए। बुधादित्य सर्वार्थ सिद्धि और विषकुंभ योग के बनने से बिजनेस पर्सन के लिए दिन शुभ फल लेकर आ रहा है। आज सेल्स, परचेज, मार्केटिंग हर काम को अपने देखरेख में करेंगे तो बहुत सारी चोरी पकड़ी जा सकती है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स अपने व्यवहार को पहचानिए। स्वयं के व्यवहार के चलते आपके मित्र बन सकते हैं, स्वयं के व्यवहार से ही मित्र भी शत्रु बन जा सकते हैं। शाम को परिवार के साथ भोजन और अच्छे म्यूजिक आनंद लेंगे। पॉजिटिव एटीट्यूड से बहुत ऊर्जा आपको मिलेगी। सेहत के दृष्टिकोण से आज मानसिक तनाव को देने की कोशिश करेंगे, आप लेने का काम मत करिएगा। सूर्य ग्रहण पर चने की दाल, बेसन, गुड़, हल्दी, केसर, तांबा दान करना शुभ रहेगा। मकर राशि, जमीन और जायदाद के मामले सुलझाइए। जो लोग जॉब सर्च कर रहे हैं, अनएम्प्लॉयड पर्सन के लिए आज जॉब में अप्लाई करना शुभ रहेगा। संभावना दिख रही है, पॉजिटिव विंडोज दिख रही है। बिजनेस पर्सन के लिए थोड़ा मानसिक तनाव और कहीं के पैसा फंसना, नुकसान और धोखा आपके मन को अशांत कर सकता है। न्यू जनरेशन को अपनों से बेवजह की शंका, जलन नहीं रखनी चाहिए, वरना आपके अपने ही आपके पराये बन जाएंगे। ग्रहण दोष के बनने से मैरिड लाइफ में भूचाल आ सकता है। बैठे बैठाए कोई ऐसी बात आप बोल देंगे जिससे गड़े मुर्दे उखाड़ने की कोशिश आप करेंगे, इससे बचिए। सेहत की बात करें तो सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस और हड्डियों की तकलीफ आपको परेशान कर सकती है। सूर्य ग्रहण पर आज छाता, कहीं न कंघा, काली चीजें, नीले वस्त्र, सरसों का तेल, तिल आदि का दान करना शुभ रहेगा। कुंभ राशि, दोस्तों के साथ वक्त गुजारिए, अपने दिल की बात शेयर करिए, लेकिन जहां पर थोड़ी भी सुगबुगाहट आ रही है कि आपकी बात सुनकर कोई इसका गलत मतलब निकाल सकता है, तो ऐसे में एकांत में रहना समझदारी। ऑफिस में बॉस को खुश करने के लिए झूठे वादे मत करिएगा और कोई ऐसे दस्तावेज पर हस्ताक्षर मत करिए जहां पर आपको खुद लगता है कि आप फंस जाएंगे। आर्थिक लाभ के दृष्टिकोण से बिजनेस पर्सन के लिए आज ट्रैवल करके बड़ा लाभ मिलेगा। ट्रैवल में बिजनेस विद प्लेजर होगा। न्यू जनरेशन स्वयं को दूसरों के विवाद से दूर रखने की कोशिश करें। बुधादित्य विश्वकुंभ और सर्वार्थ सिद्धि योग के बनने से संतान की कंपनी पर ध्यान दीजिए और कहीं न कहीं परिवार की खुशहाली के लिए आज जेब ढीली होने वाली है। मेहमानों का आपके घर पाना या आपका मेहमान बनकर दूसरों के जाना आज हो सकता है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से कहीं न कहीं सर दर्द परेशान कर सकता है। सूर्य ग्रहण पर आज आपको छाते का, सरसों के तेल का, गेहूं का, अपने वजन के बराबर जो अनाज हो सकते हैं उन्हें जरूरतमंद लोगों को डोनेट करना शुभ रहेगा। मीन राशि, अपने नैतिक मूल्य, ज़िम्मेदारी, कर्तव्यों को निभाने का काम करिए। ऑफ़िस में अपनी टीम के साथ आपको बॉस के प्लान पर अमल करना चाहिए, इसे सफल बनाने के लिए जी जान लगा दीजिए। बिज़नेस पर्सन बिज़नेस को एक्सपांड करने की अगर योजना बना रहे हैं तो उस योजना में सुनो सबकी, करो अपनी मन की, लेकिन करने से पहले रिसर्च ज़रूरी है। स्टूडेंट के लिए आज आराम हराम है। जो प्राप्त है वही पर्याप्त है। यह सोचकर काम करोगे तो आज आपको बहुत खुशी मिलेगी और संतुष्टि मिलेगी। पेरेंट्स को चाहिए कि आप बच्चों की नकारात्मक स्थितियों को पॉजिटिविटी में लाइए। आप यहाँ तक कैसे पहुँचे, इसकी खुद की कहानी है। हम ज़रूर नहीं दूसरों की कहानी अपने बच्चों को बताएँ। हमारी खुद की भी एक कहानी जो बच्चों को बताना अच्छा रहेगा। यदि कई दिनों से कोई विवाद या बीमारी चल रही है, आज उस पर फुल स्टॉप लग जाएगा। ग्रहण दोष के बनने पर चने की दाल, बेसन, गुड़, हल्दी, केसर, एजुकेशनल बुक्स और एजुकेशनल कहीं ना कहीं हम किसी मदद कर सकें तो ज़रूर करना चाहिए। मेरे प्रिय साथियों, आइए एस्ट्रो ज्ञान में कार्यक्रम के अंत में बात करते हैं बुध की दशा में केतु की अंतर्दशा क्या फल देती है। एक तो हवा में ज़्यादा रहता है इल्यूजन में रहते हैं, धरती पर आना चाहिए। जीवन में बहुत सारी कठिनाइयाँ हमारे खुद के द्वारा क्रिएट की गई है। भ्रम, गलतफहमी, डर, ये सब आप खुद क्रिएट करते हैं। ठोस निर्णय लेने का वक्त इस वक्त आता है। प्रोफेशनल एक्टिविटीज़ पर ध्यान देना चाहिए। खर्चे बहुत बढ़ते हैं और खर्चे में दिखावा होता है, इसे कर्जा भी लेना पड़ सकता है। एकाग्रता भंग होती है और खेत छुड़ावे खेत, इसमें कई बार हमारी स्ट्रीम चेंज हो जाती है, हमारी जगह चेंज हो जाती है। क्या आपकी कुंडली में इस प्रकार की कोई स्थिति चल रही है? आप अपनी पर्सनल या प्रोफेशनल लाइफ की प्रॉब्लम को लेकर मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं या टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंस या अपॉइंटमेंट के द्वारा भी जुड़ सकते हैं। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।
जय जय शनिदेव, जय जय शनिदेव। प्रिय साथियों, कलयुग में सबसे ज्यादा अगर भयभीत कोई इंसान किसी ग्रह से है तो वो शनिदेव है। जबकि शनिदेव ना तो किसी से दुश्मनी करते हैं और ना दोस्ती करते हैं, वो तो सिर्फ आपके अपने कर्मों के फल आपको देते हैं। लेकिन जाने और अनजाने में हमसे कई गलतियाँ हो जाती है, उसी से ही हम परेशान होते हैं। शनि की दशा, अंतर्दशा, शनि की ढैया, शनि की साढ़े साती, शनि का किसी प्रकार से अगर कुंडली में दोष है तो 19 मई शनि अमावस्या पर आप सभी को मैं आमंत्रित कर रहा हूं जोधपुर में। आप पधारिए, आपके हाथों से, आपके परिवार के हाथों से एक ऐसा अनुष्ठान करेंगे जिससे हमारे जीवन के सारे कष्ट समाप्त हो जाएंगे। आध्यात्मिक साधना सिद्धि केंद्र के विद्वान पंडितों से कुछ ऐसा अनुष्ठान करेंगे कि आपके जीवन में सदैव के लिए कष्ट समाप्त होकर सुख, समृद्धि और शांति आएगी। दिए गए नंबर पर संपर्क करके पूरी जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं। धन्यवाद।